तो हेलो गाइस, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। दोस्तों मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त यश, और दोस्तों इस समय वॉर गेमिंग ने बिल्कुल ही अचानक से यहाँ पर रिलीज़ कर दिया अपडेट 10.7। अब देखो अपडेट 10.7 काफ़ी अचानक से आया, कल दोपहर में ही यहाँ पे अपडेट के वीडियो आया और फिर शाम को अपडेट आ भी गया, यानी कि वीडियो बनाने का मेरे पास समय बचा नहीं। तो मैंने सोचा स्टिल यार काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट चेंजेस हुए एक्चुअली, तो क्यों ना वीडियो बनाया जाए। अब देखो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि मैच मेकिंग फिक्स कर दिया गया। अब क्लेम्स तो यही कह रहे हैं, लेकिन क्या वो सच में फिक्स हुआ है कि नहीं वो तो बात की बात है, देखा जाएगा। लेकिन फिलहाल क्लेम्स कह रहे हैं कि वॉर गेमिंग ने यहाँ पे मैच मेकिंग फिक्स कर दिया है। आओ देख लेते हैं एक बार वीडियो ही पूरा और एक बार डिटेल में एनालाइज कर लेते हैं कि क्या-क्या चेंजेस हुए हैं यहाँ पे। हालांकि अपडेट रोल आउट हो चुका है, तो जो लोग डाउनलोड नहीं किए वो लोग अभी जाकर डाउनलोड कर सकते हैं।
Update 10.7 in World of Tanks Blitz is launching on March 6th, and it offers visual enhancements, balance changes, and one long-awaited improvement we've been working on for quite a while. Let's get down to it. The P-44 Pantera will improve its reload time.
तो देख सकते हो दोस्तों सबसे पहला है जो ये हमारा पैंटरा है, P forty four Pantera tank, tier eight का ये, अ, इटालियन टैंक है और इसका यहाँ पे काफ़ी बफ मिला, अच्छा बफ मिला। इनफैक्ट यहाँ पे डीपीएम बफ हो गया क्योंकि पूरा ओवरऑल रिलोड टाइम कम कर दिया गया है हर शेल के बिटवीन। ये एक ऑटो लोडर है और उसके और उसके बाद देख सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे nine forty H P horse power का इंजन पावर थोड़ा सा बढ़ाया गया है, साथ में ट्रेवर्स स्पीड भी बढ़ाया गया है यहाँ पे, हर रोटेटिंग स्पीड।
while getting a small boost in engine power and hull rotation speed.
तो फिर ये भी चीज़ें ओके है।
The IS-4 will become a faster shooter, so you can inflict more damage in battle.
तो यहाँ पे आई एस फोर को एक्चुअली दिया गया है मोर डैमेज इन बैटल, यानी कि मोर डैमेज पर मिनट। अब देखो ज़्यादा डैमेज पर मिनट देते हुए दिया गया है, लेकिन मेरे हिसाब से इसका गन ऑलरेडी काफ़ी अच्छा है और इसको गन को कोई भी बफ की ज़रूरत नहीं थी। इसको सिर्फ चाहिए था वो था थोड़ा सा हल आर्मर, फ्रंट प्लेट यानी कि लोअर प्लेट भी कोई दिक्कत नहीं था, ठीक था, लेकिन फ्रंट प्लेट बहुत वीक था, उसको यहाँ पे अपडेट करना चाहिए था, थोड़ा सा बफ देना चाहिए था। बट वॉर गेमिंग ने रिलोड टाइम को बफ किया है, जो कि कोई ज़्यादा सेंस बना नहीं रहा मेरे हिसाब से।
On top of that, all the tanks in its research branch, starting with the KV-3, will receive the engine power boost
तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे इंजन पावर बूस्ट कंज्यूमेबल्स मिल गया है पूरे लाइन को। अब देखो इंजन पावर बूस्ट अच्छा होता है जैसे थोड़े स्किल्ड प्लेयर्स के लिए जो कि टीयर 10 पे खेलते हैं। अब जनरली जो लोग ग्राइंड कर रहे हैं वो लोग इंजन पावर बूस्ट यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि यार ये बहुत ज़्यादा क्रेडिट्स चार्ज करता है और पैसा बहुत तेज़ी से ये खर्च कर देगा। तो फिर इंजन पावर बूस्ट बहुत रेलेवेंट नहीं है, लेकिन हाँ कॉम्पिटेटिव मोड्स के लिए ये रेलेवेंट हो सकता है।
Use it to make sure you reach key spots faster. From March 7th until March 10th, you can earn by rooting for your favorite teams. Watch
तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट चीज़ है एक्चुअली सभी के लिए, खासकर free to play players players के लिए। और वहाँ पे ये है कि मार्च सेवन से टेन तक एक बैटल होने वाला है, यानी कि एक टूर्नामेंट होने वाला है जिसका लाइव स्ट्रीम ऑफकोर्स हर सब हर बार की तरह यहाँ पे वॉर गेमिंग के ऑफिशियल वेबसाइट पे होगा, जहाँ पे तुम लोग लॉगिन कर सकते हो और डेट एंड टाइम तुम लोग जाके देख लेना क्या है, मैंने अभी देखा नहीं है खुद भी, तो जाके देख सकते हो, लॉगिन कर लेना और वहाँ से तुम लोग रिवॉर्ड्स कमा सकते हो, जहाँ पे हो सकते हैं कुछ फ़ैन कंटेनर्स हैं और फ़ैन कंटेनर्स में शायद गोल्ड मिल जाए, कुछ नए टैंक्स भी हो सकते हैं, साथ में कैमोफ्लाजेस और कंटेनर्स अलग से हो सकते हैं, तो वो देख लेना। लेकिन अच्छा होता है तुम लोग जरूर ज्वाइन कर लेना, मैं भी ज्वाइन करूँगा, देखता हूँ टाइम मैं तुम लोग के साथ शेयर कर दूँगा यहाँ पे।
tournament broadcasts to receive fan coins. Gather enough of them and get access to our special draw and fan containers.
वैसे कुछ ड्रॉ भी होने वाला है, स्पेशल ड्रॉ, जहाँ जैसा कि यहाँ पे बोला गया, तो देखना होगा कि क्या है आखिर वो। फिलहाल देखते हैं आगे।
As we progress through the month, you'll have the chance to get a hold of the epic Elephant Tank Destroyer. Join the special event from March 15th to March 25th
तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे 15 मार्च से लेके 25 मार्च तक एक्चुअली यहाँ पे एक इवेंट होगा, I think free to play event ही होने वाला है, जहाँ पे टीयर एट का एक कलेक्टर टैंक डिस्ट्रॉयर मिलने वाला है, एलिफेंट। अब देखो एलिफेंट जिसको नहीं पता हो, टीयर सेवन के फर्डिनेंड जो टैंक है उसी का यहाँ पे टीयर एट वर्जन है, जहाँ पे थोड़े से अपडेट्स या फिर थोड़ा बहुत इधर उधर किया गया है टैंक को और उसके बाद टीयर एट पर उसको लॉन्च कर दिया गया है।
and seize this
अब देखो कैमो इसका काफ़ी सॉलिड लग रहा है, देख सकते हो लेजेंडरी कैमो के साथ शायद लेजेंडरी कैमो भी फ्री में मिल सकता है, तो फिर ये कैमो के साथ ये टैंक काफ़ी सॉलिड लग रहा है। इसका आर्मर जो है वो थोड़ा सा बेटर है। और वही बात करें इसके गन वन की तो नॉर्मल एवरेज एक जर्मन टैंक डिस्ट्रॉयर वाला ही है पूरा खेल, तो कुछ ऐसा बहुत स्पेशल तो नहीं मिलेगा।
historical vehicle, a dedicated avatar, and other rewards. The AMX M4 MLE 45, the T22 Medium, and the T62
तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे तीन टैंक्स इस बार हुए जिनको पीबीआर ग्राफिक्स मिले हैं। सबसे पहले तो A M X M four M L E और उसके बाद यहाँ पे टी ट्वेंटी टू मीडियम जिसके पास हो उसके लिए काफ़ी अच्छा है, क्योंकि टी ट्वेंटी टू मीडियम बहुत रद्दी लग रहा था इस समय। और लास्ट में टी सिक्सटी टू ए।
A will now boast high-quality textures. The
और बता दूं वैसे यार यहाँ पे टी सिक्सटी टू ए जो है ना उसको यहाँ पे एक स्लाइट नर्फ मिला मेरे हिसाब से, और वो ये है कि सात डिग्री जो उसका गन डिप्रेशन था सेवन डिग्रीज वो अब कम कर दिया गया यहाँ पे पी बी आर ग्राफिक्स के बाद छः डिग्री, यानी कि थोड़ा सा गन डिप्रेशन कम किया गया है, तो फिर वो एक डिसएडवांटेज है, बट ठीक है यार पी बी आर के साथ अच्छा लग रहा है वो एक्चुअली।
IS-4 and the SMV 64 will also
देख सकते हो अब यहाँ पे S M V C C fifty four और I S four को लेजेंडरी कैमोफ्लाज मिले। वैसे तो लोग कह रहे हैं कि यहाँ पे काफ़ी सॉलिड एस एम वी का जो कैमोफ्लाज है, लेकिन मेरे हिसाब से कुछ बहुत स्पेशल ऐसा नहीं लगा मुझे। मुझे I S four का भी कुछ स्पेशल बहुत नहीं लगा।
introduce new skins, while the
यहाँ पे एक चीज़ अच्छा है कि शूट करने के बाद इस तरीके से कुछ ग्राफिक्स बन के आते हैं जो कि अच्छा लगता है, लेकिन फिर भी यार मुझे उतना अच्छा नहीं लगता इस टाइप के कैमोस, क्योंकि यार रियलिस्टिक कैमो थोड़े अच्छे लगते हैं ज़्यादा। और यहाँ पे एम एक्स पे पास बी है फिफ्टी बी के पास ऐसा कैमो जो कि थोड़ा सा ओके ओके सा, बहुत कुछ स्पेशल नहीं है मैं कहूँगा।
former will feature a brand new shot animation. And finally, the Matchmaker. It's always been a highly debated topic, and we've received numerous comments about its inadequacies and suggestions on how to improve it so that it's fairer and more transparent. We've been thoroughly working through your feedback, and while achieving perfect balance is an impossible task, we are undeterred in our efforts. The current balance has always followed two main rules.
तो देखो यहाँ पे फाइनली मैच मेकर का सबसे इम्पोर्टेंट एक्चुअली यार यहाँ पे जो अपडेट होना चाहिए था वो हुआ है। और अब कितना इफेक्टिव है ये अपडेट, मैच मेकर कितना इंप्रूव हुआ है वो देखने वाली बात होगी। फिलहाल यहाँ पे देखो कुछ रूल्स हैं जो कि गेम फॉलो करता है मैच मेकर, उसके बारे में देख लो।
One, new players can't immediately face off against the game's veterans. Two, players showing their worst results in a series of battles are placed in a separate queue for battle entry, giving them the chance to improve their gameplay. In Update
तो देख लो दोस्तों यहाँ पे दो चीज़ अभी तक फॉलो किया जा रहा है रेगुलर बैटल्स में। पहली बात तो फिर जो नए प्लेयर्स हैं वो चाहे कोई भी टीयर का टैंक खेल रहे हैं उनको नूब मैच मैच मेकर में रखा जाता है, यानी कि वहाँ पे सारे नूब प्लेयर्स रहेंगे। शायद फाइव थाउजेंड के नीचे वाले जितने भी प्लेयर्स हैं उनको नूब मैचेस मेकर में रखा जाएगा। उसी के साथ साथ जो कि टॉप के टीयर में भी हैं और जो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं पाँच हज़ार के ऊपर भी कर रहे हैं, लेकिन अगर वो सीरीज़ में काफ़ी सारे बैटल्स यहाँ पर लॉस करते हैं, मान लो पाँच सात या जो भी होगा, तो फिर उनको तुरंत नूब मैच मेकर में कुछ गेम्स के लिए स्विच कर दिया जाएगा ताकि वो इम्प्रूव कर सके।
10.7, we're going a step further by implementing a new rule in the regular battle balancer. For players with 5,000 battles or more, this new rule will ensure teams are assembled in a more balanced way, with every player's skills and experience level in mind. To do that, the game will consider such factors as the ability to perform effective actions in battle, dealing and blocking damage, spotting, survival, and winning.
तो देख सकते हो यार एक्चुअली काफ़ी सारे पैरामीटर्स यहाँ पे बोला तो गया है कि यहाँ पे देखा जाएगा कि विन रेट कितना है। पहले बात पाँच हज़ार के ऊपर बैटल होना चाहिए, ओके। उसके बाद यहाँ पे देखा जाएगा कि विन रेट कितना है, आपका एफिशिएंसी कितना है, एक्यूरेट कितना है, शॉर्ट डैमेज आप ऐप पर आ, हर बैटल में कितना लेते हैं एवरेज डैमेज, और उसके साथ बहुत सारी चीज़ों का एनालाइज करके यहाँ पे मैच मेकर फिर बनाएगा एक साथ टीम, यानी कि थोड़ा सा ट्विच किया गया मेरे हिसाब से।
This adjustment aims to gather more evenly matched teams for every battle, equalizing the chances of winning for both teams and resulting in battles that are more competitive, engaging, fair, and of course, a bit more challenging. The rules of the new matchmaker will be less strict than the rating battles. The difficulty of regular battles will still not be as high as
तो फिर देखो यहाँ पे बहुत सारे यूट्यूबर्स ने वीडियो बनाया है एक्चुअली, और उनका कहना है कि यहाँ पे वॉर गेमिंग कर ये रही है कि रेटिंग बैटल्स में जो चीज़ फॉलो होता है वो यहाँ पे अब रेगुलर बैटल्स में डाल दिया गया है, पूरा नहीं लेकिन काफ़ी हद तक। अब रेटिंग बैटल्स में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट तरीके से मैच मेकर यहाँ पे मैचेस रखता है जहाँ पे प्लेयर्स काफ़ी ज़्यादा सिमिलर स्किल के जो होते हैं वही एक साथ लड़ते हैं रेटिंग में। लेकिन रेगुलर बैटल्स में यहाँ पे नॉर्मल थोड़ा सा अलग था जो कि अब बिल्कुल रेटिंग की तरह रहेगा काफ़ी हद तक। और देखा जाए तो अच्छा भी है क्योंकि कह तो रहे वॉर गेमिंग की बहुत ज़्यादा क्लेम्स किए गए हैं कि काफ़ी फेयर होने वाला है और बहुत कुछ होने वाला है, ईजी टू प्ले और काफ़ी जो मैचेस होंगे वो बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव होंगे। तो वो तो देखने वाली बात रहेगी कि कितना इफेक्ट करता है, कितना वर्क करेगा ये चीज़। हो सकता है अच्छा भी कर सकता है, हो सकता है ख़राब भी हो सकता है और ज़्यादा, क्योंकि प्रॉब्लम ये है ना कि मैच मेकर को यहाँ पे एक साथ सिमिलर रेटिंग वाले लोगों को रखना है, ये बात है। और उसमें ये है कि रेगुलर बैटल्स में बहुत ज़्यादा फिफ्टी परसेंट के अबव वाले खेलते हो, मुझे ऐसा नहीं लगता है। फिफ्टी परसेंट के अबव वाले काफ़ी कम होगा इस समय गेम में मेरे हिसाब से। तो फिर वहाँ पे उसको मैच मेकिंग करना ये चीज़ थोड़ा सा देखने वाली रहेगी कि मैच मेकर कितना जल्दी उसको फॉलो करेगा।
in the rating mode. We will closely monitor the game metrics to ensure that battles are assembled as quickly as possible. If a player experiences extended wait times to enter a battle, the rules will be lightened to facilitate quicker battle entry.
मतलब बात ये हुआ यहाँ पे कि अगर मैच मेकर को यहाँ पे सिमिलर टाइप के बंदे नहीं मिल रहे हैं, मान लो तुम लोग रात वात में खेल रहे हो, आधी रात को खेल रहे हो जहाँ पे इतने सारे लोग ऑनलाइन नहीं हैं, तो फिर अगर मैच मेकर को तीस सेकंड तक नहीं मिले कि भाई तुम्हारे सिमिलर स्किल वाले बंदे, तो फिर वहाँ पे मैच मेकर नॉर्मली किसी को भी उठा के गेम में पटक देगा। तो फिर वो चीज़ ध्यान रखना कि वेटिंग टाइम लंबा नहीं होगा यहाँ पे, ये चीज़ अच्छी हो गई है, लेकिन वेटिंग टाइम लंबा नहीं होगा और वहाँ पे मैच मेकर किसी को भी पटक सकता है अगर लंबा जा रहा हो तो।
We believe that the new matchmaker gives all users the opportunity to play better and better. And a tiny side note, despite these changes, the matchmaker for fun modes will continue to operate on a completely randomized basis. So, buckle up and get ready to roll.
तो देख लो यार यहाँ पे फाइनली पूरा वीडियो ओवर हो गया है और अपडेट रीरोल हो अपडेट रोल आउट हो चुका है यहाँ पे।
और अपडेट तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रहा है देखने में कि मैच मेकिंग काफ़ी फिक्स हुआ है। अब कितना इफेक्ट करेगा वो देखने वाली बात रहेगी यहाँ पे। लेकिन एक और बात, लास्ट में फ़न मोड्स में ऐसा कुछ नहीं होता है। फ़न मोड्स में किसी को भी पटक देते हैं, इसीलिए कभी-कभी तुम लोग बिल्कुल भी फार्म कर ही नहीं पाते हो, कभी-कभी ऐसा फार्म करते हो लेकिन टीम तब भी जीत नहीं पाती है। तो फिर यहाँ पे डिफरेंट चीज़ें हुई हैं, देखना पड़ेगा कितनी इफेक्टिव है यहाँ पे। तुम लोग को वीडियो देखना है तो तुम लोग जाके वॉर गेमिंग का ऑफिशियल वेबसाइट पर यहाँ पे देख सकते हो, World of Tanks Blitz YouTube channel पे। और मैं तुम लोग को एक बार पोस्ट कर दूंगा यहाँ पे कि कितना यहाँ पे एक्चुअली टाइमिंग्स क्या है जो टूर्नामेंट्स हो रहे हैं, और ताकि तुम लोग लाइव स्ट्रीम देख सको और वहाँ फ़ैन जो कॉइन्स हैं उनको इकट्ठा कर सको और हो सकता है कुछ अच्छे रिवॉर्ड्स भी मिल सके। गाइज यहाँ पे एक और बात है कि यहाँ पे एक और चेंज हुआ जो कि वहाँ मेंशन नहीं था वीडियो में, और वो ये है कि चार पांच जो टैंक्स हैं, जो प्रीमियम टैंक्स हैं टीयर टेन, टीयर नाइन और टीयर एट पे भी, उन टैंक्स को यहाँ पे कलेक्टर कैटेगरी में डाल दिया गया। उसमें आता है सबसे पहले Chieftain mark six, one two one B, A M X thirty one टर प्रोटोटाइप और ऐसे ही दो तीन व्हीकल्स और हैं। तो फिर देखो ये कुछ बहुत बड़ा चेंज नहीं है, लेकिन फ़ायदा इसमें ये रहेगा ना कि कभी इमरजेंसी में गोल्ड चाहिएगा किसी को तो फिर वो इन टैंक्स को बेच के गोल्ड ले सकता है। तो फिर ये एक छोटी सी चीज़ है जो कि अच्छा हुआ है। और एक और बात, मैंने अभी ट्राई किया कुछ गेम्स खेल के, मुझे मैच मेकिंग में कुछ खास डिफरेंस तो नहीं लगा मैच मेकर में, बल्कि और बेकारी हो गया है, क्योंकि मेरी टीम एक तरफ में और सारी टीम में निकल गई टाउन की तरफ पोर्ट बे के मैप पे, और दूसरे वाले मैच पे मेरा टीम में मीडियम्स थे ही नहीं, और जानते हो मीडियम नहीं होते हैं, आप आ रहा आप एक हैवी टैंक में हो तो फिर क्या हाल होता है। तो फिर मेरे हिसाब से तो कुछ खास अभी चेंज हुआ नहीं, या फिर हो सकता है मैच मेकर का जो चेंज इंप्लीमेंट हुआ है वो दो बजे के बाद, क्योंकि दोपहर में दो के बाद या डेढ़ के बाद शुरू होता है कुछ चेंजेस, तो फिर हो सकता है उसके बाद हो, अभी मुझे कोई आइडिया नहीं है इस बारे में। बट जैसा भी होगा मैं तुम लोग को वीडियो बना दूंगा और एक डाल दूंगा कि मैच मेकर आखिर कितना एफिशिएंट हुआ है। बस दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं, मैं मिलता हूँ तुम लोग से अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and see ya.